हेलो दोस्तों, नमस्कार, कैसे हो आप सभी? उम्मीद करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। स्वागत है आपका sharma reasoning classes के अंदर। दोस्तों आज हम लोग मैथ्स का टॉपिक average का पार्ट एट डिस्कस करेंगे। दोस्तों उससे पहले मैंने आपको सात पार्ट यानी कि भाग सात तक आपको मैंने पढ़ा दिया है। जिस भाई बहन ने वो वीडियो नहीं देखी है वो राजस्थान वनरक्षक वनपाल मैथ नाम से इस चैनल के ऊपर प्लेलिस्ट है, आप वहां जाके इस वीडियो को देख सकते हो। ठीक है दोस्तों, आज हम लोग अत्यंत महत्वपूर्ण टॉपिक के क्वेश्चंस के बारे में डिस्कस करेंगे। दोस्तों ये क्वेश्चंस बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है आपकी वनरक्षक, वनपाल और पटवारी जैसी भर्तियों के लिए। ठीक है, तो चलिए दोस्तों टाइम वेस्ट करे बिना हम लोग स्टार्ट करते हैं वीडियो को। और दोस्तों वीडियो जहां भी समझ में ना आए वहां पे आप कमेंट कर देना, ठीक है। एक बार वीडियो को आप चाहे बैक करके दोबारा देख लेना जहां समझ में ना आए, ठीक है दोस्तों। और बिल्कुल आराम आराम से बिल्कुल बढ़िया तरीके से अपने मैथ का average पार्ट एट हम डिस्कस करने जा रहे हैं। ठीक है दोस्तों, चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। सबसे पहले देखो दोस्तों, क्वेश्चन दिया हुआ है, आपको औसत निकालना है। क्या निकालना है आपको? औसत निकालना है। अब मैंने आपको औसत निकालने के तरीके अलग अलग बताए थे, लेकिन मैंने आपको कहा था कि आप जो है वो ट्रिक वाला तरीका याद रखिए। ट्रिक वाला कैसे दोस्तों? ये आपके पास संख्याएं दी हुई है। क्या दी हुई है दोस्तों? ये संख्याएं दी हुई है, ठीक है। अब देखो ये क्या है आपकी लास्ट संख्या है। कौन सी संख्या दोस्तों? ये आपकी लास्ट है। और ये आपकी क्या है? पहली संख्या है, ठीक है। कौन सी संख्या है ये दोस्तों? पहली संख्या है। अब औसत निकालने का फॉर्मूला क्या होता है? सूत्र तो ये होता है कि संख्याओं का योग बटा कुल संख्या, यानी कि इसको, इसको और इन सभी को जोड़ के और बटा में जितनी संख्याएं हैं एक दो तीन चार, इन सभी को बटा में चार लिख दो, है ना। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मैं आपको बता देता हूँ, बिल्कुल सिंपल सा तरीका मैंने आपको बताया भी था, ठीक है। और एक बार हम फ्लैशबैक रिवीजन कर रहे हैं, ठीक है दोस्तों। ये क्या है? लास्ट संख्या। ये क्या है? पहली संख्या। तो पहली संख्या में, लास्ट संख्या में पहली संख्या जोड़ दो और भाग दे दो दो से। कितने से दोस्तों? दो से आप लोग भाग दे दो तो क्या हो जाएगा, वो उसका औसत निकलेगा, ठीक है। अब इसको जब आप जोड़ोगे दोस्तों तो क्या बनेगा ये? ये बनेगा दो सौ चौरासी। कितना बनेगा? दो सौ चौरासी बटा में दो, ठीक है दोस्तों। जब आप इन दोनों को जोड़ दिया और कुछ नहीं किया है, ठीक है। जब हम दो सौ चौरासी में दो का भाग देंगे तो कितने पे जाएगा दोस्तों? एक सौ बयालीस पे जाएगा। कितने पे जाएगा दोस्तों? एक सौ बयालीस पे जाएगा, ठीक है। नहीं समझ में आ रहा? ये देखो दो सौ चौरासी में दो का भाग देना दोस्तों, कैसे दोगे भाग देना? मैंने आपको कितनी बार सिखा दिया। दो एक कम दो, ऊपर से ये आठ उतारेंगे, दो चौके आठ, फिर बचा ये चार, ये यहाँ उतारेंगे तो दो दूनी चार, ठीक है। तो एक सौ बयालीस। तो इसका जो औसत है दोस्तों, इसका जो क्या है औसत जो है वो कितना आएगा दोस्तों? एक सौ बयालीस आएगा। कितना आएगा दोस्तों? एक सौ बयालीस आएगा। आई बात समझ में? कैसे निकालते हैं? कुछ नहीं करना है, कितना भी टफ क्वेश्चन क्यों ना हो दोस्तों, आप एक ही फंडा याद रखो, लास्ट संख्या को उठाएंगे, पहली संख्या को उठाएंगे, इन दोनों को जोड़ेंगे, बटा दो कर देंगे, यानी कि दो से उसका भाग दे देंगे, वही उसका औसत आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है।
इसी तरह से ये क्वेश्चन है सोलह, अठारह, बीस और लास्ट में दिया एक सौ साठ। क्या करना है आपको, औसत निकालना है, कोई दिक्कत नहीं है। लास्ट संख्या उठाओ, पहली संख्या उठाओ, तो लास्ट 160 प्लस पहली है 16 बटा में दो, तो 160 और 16 कितना होता है दोस्तों, एक सौ छिहत्तर बटा में दो, ठीक है। कैलकुलेशन फास्ट कर लो दोस्तों, जोड़ना घटाना आपको फास्ट तरीके से आना चाहिए। तो ये हो जाएगा एक सौ छिहत्तर बटा दो, एक सौ छिहत्तर बटा दो जब आप करोगे दोस्तों तो ये क्या आ जाएगा, दो आठ सोलह और दो आठ सोलह अट्ठासी, अट्ठासी इसका आंसर आएगा दोस्तों। इसके अंदर आप भाग दे के देख लो, दो आठ सोलह, एक शेषफल बचा और ऊपर से छह जाएगा तो दो आठ सोलह, ठीक है। तो अट्ठासी इसका आंसर आएगा, ठीक है दोस्तों। देखो जिसको भाग देना नहीं आता, गुणा करना नहीं आता, वो कमेंट में प्लीज बताओ, ठीक है, मैं आपके लिए उसकी भी अलग से वीडियो लेके आ जाऊंगा। तो इसका जो औसत है दोस्तों, इसका जो औसत आया है, ठीक है, क्या आया है इसका जो औसत आया वो कितना है दोस्तों, अट्ठासी आया है, ठीक है। तो आपको जब पेपर में अट्ठासी ऑप्शन दिया होगा उस पर आपको टिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। अब देखो दोस्तों इसने क्या कहा है, अब इसने क्वेश्चन डिस्क्रिप्टिव दे दिया है। डिस्क्रिप्टिव का मतलब क्या होता है, एक होता है न्यूमेरिकल, एक होता है डिस्क्रिप्शन। न्यूमेरिकल होता है ऐसे देना दो चार और इस तरह से करके 140 तक, ये तो हो गया न्यूमेरिकल क्वेश्चन, ठीक है ना। अब इसने ऐसे दे दिया, ये होता है डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन, यानी कि थ्योरी वाला क्वेश्चन। कौन सा दोस्तों, थ्योरी वाला क्वेश्चन, ठीक है। थ्योरेटिकल क्वेश्चन कैसे सोल्व करना है, इसने कहा है प्रथम 120 पूर्ण संख्याओं का औसत। अब दोस्तों मैंने आपको बार बार बताया है, अब मैं दोबारा फिर बता देता हूं। पूर्ण संख्याएं कौन सी होती है, जो जीरो से स्टार्ट होती हैं। कहां से स्टार्ट होती हैं दोस्तों, जीरो से जो स्टार्ट होती है वो क्या होती है, आपकी पूर्ण संख्याएं होती है, ठीक है ना। अब इसने कहा है 120 पूर्ण संख्याएं, तो जीरो एक दो और ये कहां तक जाएगी दोस्तों, 119 तक जाएगी। 120 तक क्यों नहीं गई, 120 तक इसलिए नहीं गई दोस्तों क्योंकि पहले नंबर की जो जगह है वो एक जीरो ने घेर ली, दूसरे नंबर की जगह एक ने घेर ली, तीसरे नंबर की जगह दो ने घेर ली, तो 120 नंबर की जगह तो 119 ही घेर लेगा ना। तो लास्ट संख्या यहाँ पे क्या बनेगी, 119, ठीक है। अब 119 ये क्या है, लास्ट संख्या, और ये क्या है आपकी पहली संख्या है। अब लास्ट प्लस फर्स्ट करो तो 119 प्लस जीरो बट्टा में दो। अब काफी सारे लोगों के कंफ्यूजन भी है कि जीरो में हम जोड़ेंगे तो क्या बनेगा। काफी सारे लोग है ना ऐसे करते हैं, 119 में जीरो जोड़ा तो ये आ गया जीरो जीरो जीरो, जीरो क्यों आएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या आएगा, 119 ही आएगा। देखो नौ और जीरो नौ, एक एक, तो जब भी हम जीरो में कोई चीज जोड़ते हैं तो वो का वो ही रहता है, ठीक है। जैसे कि 119 में जीरो जोड़ी तो 119 रहेगा, 120 में जीरो जोड़ी तो 120 रहेगा, ठीक है। अब 119 में जीरो जोड़ो तो 119 बटा में दो, भाग भाग में देना ही है दो से। अब इसका आंसर क्या आएगा, 119 में दो का भाग देके देखो पॉइंटों में आएगा। अब देखो यहाँ पे आप पॉइंटों से भाग देना भी सीख सकते हो। 119 में आप दो का दोगे, देखो पहाड़ा पढ़ो, दो एक कम दो, दो दूनी चार, दो तीन छः, दो चौके आठ, दो पाँच दस, दो पाँच दस, यहाँ पे आ गया। एक से सोलह बचा, ये नौ बोला मैं भी यहाँ आऊंगा तो नौ भाई साहब भी यहाँ आ गए। अब दो निम्मे अठारह, शेषफल बचा, शेषफल बचा दोस्तों एक, ठीक है, यहाँ पे साइड में लिख दो एक शेषफल बचा। अब ऊपर से कुछ लाने के लिए यहाँ से कुछ है नहीं, तो हम यहाँ पे लगाएंगे पॉइंट, तो पॉइंट लगाते ही एक जीरो हमें उधार मिल जाती है। अब हम लिख देंगे दो पाँच दस, तो कितना आंसर आया दोस्तों, एक सौ उन्नीस बटा दो करने पे आपका आंसर आया उनसठ पॉइंट पाँच। कितना है दोस्तों, उनसठ पॉइंट पाँच। और ये उनसठ पॉइंट पाँच जो है वो क्या है, आपकी संख्याओं का औसत है। यानी कि कौन सी संख्याओं का औसत है दोस्तों, एक सौ बीस पूर्ण संख्याओं का। कितना है, उनसठ पॉइंट पाँच। यानी कि उनसठ पॉइंट पाँच एक ऐसी जगह होगी जब एक से एक सौ बीस तक हम गिनती लिखेंगे तो यहाँ पे उनसठ पॉइंट पाँच एक ऐसी जगह होगी जहाँ पे इसका औसत होगा। औसत का मतलब इसके इस तरफ भी इतनी संख्याएं होगी और इसके इसी तरफ भी इतनी संख्याएं ही होगी। ठीक है दोस्तों, समझ में आया? ठीक है, क्वेश्चन समझ में आ रहे हैं ना। अगला देखो, अगला कहता है प्रथम एक सौ पैंतीस प्राकृतिक संख्याओं का औसत। अब इस यहाँ पे नोट करो दोस्तों, ये क्या है, प्राकृतिक संख्या पूछ रहा है। प्राकृतिक कौन सी होती है दोस्तों, मैंने आपको पहले ही बताया है, जो एक से शुरू होती है। कहां से शुरू होती है दोस्तों, एक से जो शुरू होती है वो होती है आपकी प्राकृतिक संख्याएं, ठीक है ना। अब देखो एक से एक सौ पैंतीस तक लिखो, एक से लेके एक सौ पैंतीस, तो लास्ट संख्या तो होगी एक सौ पैंतीस, पहली संख्या होगी एक, तो एक सौ पैंतीस प्लस एक बटा में दो, तो टोटल हो जाएगा एक सौ छत्तीस बटा दो। ठीक है दोस्तों, कुछ नहीं किया हमने, जोड़ दिया है। एक सौ छत्तीस बटा दो, एक सौ छत्तीस में जब आप दो का भाग दोगे दोस्तों तो कितना आएगा, अड़सठ, है ना, अड़सठ आया ना, दो छिक बारह, एक शेषफल बचा, ऊपर से छह आ गया तो दो दो आठ सोलह, ठीक है, तो अड़सठ आ गया। तो अड़सठ इसका क्या आया, एक सौ पैंतीस प्राकृतिक संख्याओं का जो है क्या आया है दोस्तों, औसत आया है। क्या आया है, औसत आया है। कितना आया दोस्तों, अड़सठ आया, सिक्सटी एट, ठीक है ना, ये आपका आंसर हो जाएगा अड़सठ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या कहता है, प्रथम आठ सम संख्याओं का औसत। अब देखो दोस्तों, प्रथम आठ सम संख्याएं कौन सी होगी, सम संख्याएं कौन सी होती है जिसमें दो का भाग जाता है, याद रखो, जिसमें जो जो दो से विभाजित हो, यानी कि दो से भाजित हो, ठीक है, यानी कि जिसमें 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 क्या दोस्तों, जिसमें दो का भाग पूरा पूरा जाता है, वो क्या होती है दोस्तों, आपकी सम संख्याएं होती है, ठीक है ना। अब देखो इसने कहा है प्रथम आठ सम संख्याओं का औसत, तो प्रथम आठ कौन कौन सी होती है, देखो दो चार छह आठ दस बारह चौदह और सोलह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ संख्याएं कहाँ तक होगी दोस्तों, सोलह तक होगी। और मैंने आपको ट्रिक भी बताई थी, ट्रिक क्या है दोस्तों, अब इसको करके देखो, सोलह और दो अठारह, अठारह बटे दो यानी कि नौ इसका औसत आया ना। अब मैंने आपको ट्रिक बताई थी सिंपल सी, क्या, जब भी ऐसा दिया हो कि प्रथम इतनी सम संख्याएं, यहाँ पे चाहे एक सौ पांच लिख देता तो आपको क्या करना होता, कुछ नहीं करना, जो जि, जितना नंबर दिया ना, जैसे आठ दिया ना, उसमें एक और जोड़ दो, वही उसका औसत आएगा। अभी आपके सामने मैंने किया ना, क्या किया था, ऐसे दो चार छह इस तरह से कहां तक लिखा, सोलह तक लिखा, सोलह में दो जोड़ा अठारह बटा में दो कितना आया औसत, नौ, और इसमें आप आठ में एक जोड़ दो तो भी कितना आएगा, नौ। तो आप ट्रिक याद रखो ना दोस्तों, आपको वहां पे टाइम बचाना है, तो आप ट्रिक याद रखो कि जब भी सम संख्या का पूछा है तो जो नंबर दिया है उसमें एक जोड़ दो, वही उसका औसत हो जाएगा, तो आठ प्लस एक नौ हो गया, ठीक है, कोई पचड़े में पड़ने की लोड़ ही नहीं है।
अगला क्वेश्चन है प्रथम सात विषम संख्याओं का औसत। अब विषम संख्या की ट्रिक मैं बताऊं, जो दिया है ना वो का वो उसका औसत होता है। सात का औसत सात ही है दोस्तों, ठीक है। सात का औसत कितना है? सात है। प्रूव करके दिखाऊं, देखो विषम संख्या कौन सी होती है जिसमें दो से भाग नहीं जाता। क्या नहीं जाता? दो से भाग जो है वो नहीं जाता, वही होती है विषम। अब देखो दोस्तों तीन विषम है, तीन के बाद पांच विषम है, पांच के बाद सात, फिर नौ, फिर ग्यारह, फिर तेरह, ठीक है। कितनी होगी? एक दो तीन चार पाँच छः और फिर पंद्रह, पंद्रह होगी दोस्तों, ठीक है ना। अब एक बात देखो, यहां पे एक से स्टार्ट होगी, एक तीन पांच सात नौ ग्यारह तेरह, अब सात होगी, ठीक है दोस्तों, क्योंकि एक भी विषम संख्या है, पहले हमने एक को काउंट नहीं किया था, ठीक है। अब देखो पहली संख्या एक है, लास्ट संख्या तेरह है, टोटल होगी ना एक दो तीन चार पाँच छह सात, तेरह तक होगी। अब लास्ट संख्या तेरह है प्लस पहली संख्या एक है बटा में दो, तो तेरह प्लस एक कितना होता है? चौदह, चौदह बटे दो यानी कि सात आंसर आएगा। कितना आ गया दोस्तों? सात आंसर आ गया। तो आप सिंपल सी ट्रिक क्यों नहीं याद रखते कि जब विषम संख्या दी है तो औसत जो है, जो औसत जो है वो क्या रहेगा दोस्तों? सेम रहेगा। क्या रहेगा? सेम रहेगा, ठीक है ना। जैसे इसने कहा विषम संख्या है सात, तो औसत भी कितना रहेगा दोस्तों? सात रहेगा। कितना रहेगा औसत? सात रहेगा, ठीक है। ट्रिक याद रखो बिल्कुल अच्छी तरह से। अगला कहता है, देखो ये क्वेश्चन मैंने कल आपके साथ बहुत बार डिस्कस किया था और आज भी हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले तो इसमें एक पॉइंट डिस्कस करो, गुणनफल। गुणनफल क्या होता है दोस्तों? गुणा करने पे जो फल आता है, यानी कि गुणा करने के बाद जो आंसर आता है। जैसे कि मैंने कहा कि दो इंटू तीन का गुणनफल क्या होगा, तो आप बोलोगे सर छः। कैसे? दो तीय छः, ठीक है, दो तीय छः। मैंने कहा चार इंटू दो का, तो आप बोलोगे सर आठ। क्यों? क्योंकि चार दूनी आठ, ठीक है। इसी तरह से अब देखो इसने क्या कहा है, ध्यान से समझना दोस्तों, जो कल की क्लास में नहीं थे वो स्टूडेंट्स खास करके ध्यान से समझना। इसने कहा यदि नौ संख्याओं का औसत पैंतालीस है तो पहली तथा चौथी संख्या का गुणनफल ज्ञात करो। मैंने कल आपको बिल्कुल सिंपल सी ट्रिक बताई थी, क्या? नौ संख्याएं पूछी है तो नौ डिब्बे बनाओ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ। अब इसका औसत कहाँ आएगा दोस्तों? औसत वो होता है जहां पे, जहां पे दोस्तों लेफ्ट और राइट यानी कि दाएं और बाएं दोनों जगह पे संख्याएं बराबर हो। तो अब एक बात देखो दोस्तों, इसका ये वाला हम अगर बॉक्स उठाएं तो इसके इस तरफ भी चार संख्याएं हैं और इसके इस तरफ भी चार संख्याएं हैं, तो क्यों ना औसत ये हो जाए। तो औसत इसने कितना दिया पैंतालीस, तो इस पैंतालीस को आप यहां रखो, तो इधर हो जाएगा चौवालीस, तिरयालीस, बयालीस, इकतालीस, और यहाँ क्या हो जाएगा छियालीस, सैंतालीस, अड़तालीस और उनचास, ठीक है। ये अब हमारे पास लाइन बन गई है। अब इसने कहा है पहली तथा चौथी संख्या का गुणनफल, तो पहली संख्या है ये वाली, चौथी संख्या है ये वाली चौवालीस, पहली संख्या इकतालीस, दूसरी संख्या चौवालीस। अब चौवालीस गुना इकतालीस आपको करना है दोस्तों, कैसे करोगे देखो ध्यान से, ठीक है, जिसको गुना नहीं करना था वो ध्यान से देखो प्लीज। तो चौवालीस गुना इकतालीस करना है, गुणा करो, एक को एक को जब आप किसी संख्या से गुणा करते हो तो वो का वही रहता है, तो चौवालीस का चौवालीस रहेगा। गुणा में चार चौक सोलह हासिल आई एक, चार चौक सोलह और एक सत्रह, ठीक है। तो चार छः और चार दस, हासिल आई एक, सात और एक आठ और एक ये अठारह सौ चार। तो इसका आंसर कितना आएगा दोस्तों, पहली और चौथी संख्या थी हमारे पास इकतालीस गुणा चौवालीस, ठीक है, तो उसका हमारे पास आंसर कितना है अठारह सौ चार, ठीक है। आई बात समझ में। इसने कहा था नौ संख्याओं का औसत पैंतालीस है, तो नौ डिब्बे बनाओ, ऐसी कोई संख्या ढूंढो जिसके आजू बाजू दोनों तरफ बराबर हो, वही उसका औसत होता है। जो औसत आपको दिया हुआ है वैल्यू में वो औसत वहां पुट करो और बाद में उसका आंसर निकाल दो, बस सिंपल सी बात है, ठीक है। अब देखो ये क्वेश्चन है, ये है ना, ये आज का नया क्वेश्चन है, नया टॉपिक है। अब इसने पॉइंट में दे दिया, अब क्या करें सर जी, घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है दोस्तों। देखो इसने कहा यदि दस संख्याओं का औसत बारह पॉइंट पांच है तो तीसरी तथा पांचवी संख्या ज्ञात करो। अब तो जी दस डिब्बे बनाओ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, ठीक है। अब यहां पे कंफ्यूजन ये रहेगी दोस्तों, दस डिब्बों के अंदर हमारे पास ऐसा कोई बीच वाला पॉइंट नहीं आता जहां से हम ये कह सके कि उसके दाएं और बाएं दोनों संख्याएं बराबर है। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप अगर ये पॉइंट उठाते हो तो इसके इस तरफ तो चार संख्याएं हैं, इस तरफ इसके पांच है, तो भी बराबर नहीं हुआ। आप ये पॉइंट उठाते हो तो इस तरफ पांच होगी, इस तरफ चार होगी, है ना, तो यहाँ पे तो बात बनेगी नहीं, तो बात तो बनानी पड़ेगी ना, कैसे बनाएंगे आप देखो दस है, ठीक है, तो एक ऐसी जगह ढूंढो जिसके आजू बाजू दोनों में बराबर बराबर हो जाए। तो देखो अगर यदि मैं ये वाली जगह देख लूं, ये वाली ये वाली जगह, ठीक है दोस्तों, जहां पे मैं, रुको मैं अलग मार्कर से लिख देता हूं, आपको समझ में आ जाएगा। अब ये ब्लैक ब्लैक दिखाई दे रहा है ना यहाँ, ये देखो अगर मैं ये वाली जगह देखूं तो इसके इस तरफ भी पांच है संख्याएं और इसके इस तरफ भी पांच संख्याएं हैं, तो क्यों ना औसत यही हो गया बारह पॉइंट पांच। आई बात समझ में? तो दस संख्याओं का औसत बारह पॉइंट पांच यहां पे हो गया। अब इधर देखो दोस्तों बारह पॉइंट पांच किस किस के बीच में आएगा, बारह और तेरह के, तो यहां हो गया बारह, यहां हो गया तेरह, यहां हो गया चौदह, यहां हो गया पंद्रह, यहां हो गया सोलह, यहां हो गया सत्रह, इधर हो गया ग्यारह, दस, नौ, आठ। अब समझ में आई क्या बात, समझ में आई? देखो दस संख्याओं का औसत बोला था, ये है वो तरीका जब आप औसत ढंग से नहीं निकाल सकते। औसत जैसे कि अब ये बीच का औसत था बारह पॉइंट पांच था, तो कैसे निकालते हैं, बारह पॉइंट पांच देखो यहां आया तो इसकी इस तरफ तो बारह होगा, इस तरफ तेरह होगा, क्योंकि बारह पॉइंट पांच बारह और तेरह के बीच में ही तो आता है ना। तो इस तरफ आप नंबर लिख दो, इस तरफ आप नंबर लिख दो। इसने कहा है तीसरी और पांचवी संख्या अब आप आराम से ज्ञात कर सकते हो। तीसरी संख्या है दस और पांचवी संख्या है बारह। आई बात समझ में? तो तीसरी संख्या है आपकी दस और पांचवी संख्या है आपकी बारह, ठीक है। ये क्वेश्चन समझ में आया क्या? क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हो कि सर हमें क्वेश्चन समझ में नहीं आया, दोबारा से आपको करा दिया जाएगा, ठीक है। I think आ ही गया होगा समझ में। अगला कहता है यदि ग्यारह संख्याओं का औसत अट्ठाईस है तो तीसरी तथा आठवीं संख्या ज्ञात करो। ये तो आसान होता है दोस्तों, ग्यारह डिब्बे बनाओ, एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह। अब देखो औसत आपको निकालना है तो ग्यारह की जाहिर सी बात है ग्यारह में तो आपका औसत आपको दिखाई दे ही रहा है। कैसे?
अगर आप ये वाला डिब्बा उठाओ तो इसके इस तरफ कितनी संख्या है, पांच, इसके इस तरफ भी कितनी है, पांच, ठीक है। अब औसत की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आएगा अट्ठाईस, औसत इसने दिया अट्ठाईस, तो इधर हो जाएगा सत्ताईस, छब्बीस, पच्चीस, चौबीस, तेईस, और इधर हो जाएगा उनतीस, तीस, इकतीस, बत्तीस और तैंतीस, ठीक है। अब देखो इसने कहा तीसरी और आठवीं संख्या आप ज्ञात कर सकते हो दोस्तों। तीसरी संख्या कौन सी है, ध्यान से देखो, तीसरी संख्या कौन सी है, ये वाली पच्चीस। अब चौथी, पांचवी, छठी, सातवीं, आठवीं, आठवीं कौन सी है, ये वाली तीस। तो तीसरी संख्या होगी पच्चीस और आठवीं संख्या होगी तीस, तो पच्चीस और तीस इसका ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। पेपर में ऐसे दिया होगा ऑप्शन, देखना ऐसे पच्चीस कोमा तीस, बी ऑप्शन दिया होगा तीस कोमा बारह, सी ऑप्शन दिया होगा बारह कोमा पच्चीस और डी ऑप्शन दिया होगा पच्चीस कोमा बारह। तो आप किस पे टिक करोगे, इस पे टिक करोगे। इसका मतलब है तीसरी पच्चीस और आठवीं तीस, ठीक है दोस्तों। अब देखो इसने कहा यदि चार संख्याओं का औसत दो पॉइंट पांच है तो तीसरी संख्या ज्ञात करो। अब देखो वही क्वेश्चन आ गया, चार डिब्बे बनाओ, एक दो तीन चार। अच्छा सर जी अब इसमें औसत कहाँ से देखें, अगर ये डिब्बा उठाते हैं तो इसके इस तरफ दो है, इस तरफ एक ही है, ये डिब्बा उठाते हैं तो इसके इस तरफ एक है, इस तरफ दो है। तो कुछ नहीं करना दोस्तों, आपको घबराना नहीं है। इसने क्या कहा दो पॉइंट पाँच है तो औसत तो जाहिर सी बात यहाँ आएगा ना, तो यहाँ दो पॉइंट पाँच है तो एक दो तीन चार देख लो बन गया सीधा सा, क्योंकि दो और तीन के बाद बीच में क्या आता है दो पॉइंट पाँच आता है। और इसने क्या है तीसरी संख्या ज्ञात करनी है, ये लो जी तीसरी संख्या क्या होगी, तीन होगी, तो तीन इसका क्या आ जाएगा, करेक्ट ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है ना। कुछ नहीं है दोस्तों, घबराना नहीं है क्वेश्चन के अंदर। ये क्वेश्चन दिया औसत निकालना, अरे बिल्कुल आसान है, निकाल सकते हो आप फटाफट। एक सौ उनचास प्लस तीन बटा दो। ये क्वेश्चन दोबारा देने का मेरा आपको श्रेय ये है कि मैं चाहता हूँ कि आपकी कैलकुलेशन फास्ट हो जाए। देखो ऐसा दिखा, कुछ नहीं करना, एक सौ उनचास प्लस तीन बटा में दो, तो एक सौ बावन बटा दो हो जाएगा। अब फटाफट आप इसका आंसर निकाल, इन दोनों इन दोनों को ऐड किया यानी कि जोड़ा तो एक सौ बावन बटा दो हो गया। अब इसका आंसर निकाल लो, छिहत्तर इसका आंसर आ जाएगा, ठीक है। औसत इसका कितना आ गया छिहत्तर, कुछ नहीं किया, एक सौ बावन में दो का भाग दिया है, ठीक है। तो दो सात चौदह और एक शेषफल, तो दो ऊपर से आ गया तो दो छिक बारह, तो छिहत्तर इसका क्या आ जाएगा दोस्तों, इसका जो औसत है वो कितना आ जाएगा आपके पास, छिहत्तर इसका औसत आ जाएगा, ठीक है। आ गया समझ में। अब देखो इसने कहा बारह, चौदह और सोलह और एक सौ सत्तर, इनका औसत निकालना है, कुछ नहीं करना, एक सौ सत्तर प्लस बारह, ऐसे फटाफट कर लो दोस्तों, आपकी कलम यूं फटाफट चलनी चाहिए जैसे मैं बोर्ड पे चला रहा हूँ। तो एक सौ बयासी बटा दो, एक सौ बयासी बटा दो कितना हो जाएगा दोस्तों, दो में अठारह, दो एक दो, तो इक्यानवे, इसका औसत कितना आ गया इक्यानवे। देखो इस तरह से आप फास्ट निकालोगे ना तभी आपके सिलेक्शन के आसार बनेंगे दोस्तों। औसत कितना आ गया इक्यानवे आ गया, ठीक है। अब आती है मुद्दे की बात, क्या होमवर्क, ठीक है। ये था आज का हमारा टॉपिक। मेरे मुझे लगा कि कुछ क्वेश्चन डिस्कस कर लेते हैं ना, हो सकता है आपके माइंड में भी कंफ्यूजन रही हो, बट अब तो नहीं होगी कंफ्यूजन, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। अब तो आपके सारे सोल्यूशन डाउट क्लियर हो गए होंगे, ठीक है। होमवर्क क्या है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर एक, क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर तीन और क्वेश्चन नंबर चार। संख्याओं का औसत आपको पता करना है, कर ही लोगे इसका, इसका, इसका और इसका।
इसमें तो आप ट्रिक ही लगा सकते हो, पंद्रह सम संख्या होगा तो पंद्रह प्लस एक सोलह इसका औसत आ गया, वो तो पता ही लग रहा है। देखो इस तरह से ना क्वेश्चन देखते ही आप आंसर देना सीखो। अठारह विषम संख्या अठारह का अठारह ही रहेगा औसत, क्यों? आप याद रखो सर ने हमें बताया था जब सम संख्याओं का औसत पूछा है तो एक जोड़ दो, विषम का पूछा है तो वो की वो रहने दो, ठीक है। और इसमें भी आप इसको और इसको जोड़ के दो से भाग दे दोगे, इसमें भी इसको और इसको जोड़ के दो से भाग दे दोगे तो क्या आ जाएगा आपका औसत आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों ये थी आज मैथ की वीडियो, कैसे लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर लो चैनल पे नए हो तो, साइड में बेल आइकन उसको भी आप दबा लो दोस्तों। अच्छी प्रिपरेशन के लिए आप व्हाट्सएप ग्रुप भी ज्वाइन कर सकते हो। किसी प्रकार की क्वेरी है तो आप मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और कॉन्टैक्ट मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है दोस्तों। तो सुबह सुबह जीके की वीडियोज आती है, शाम को मैथ की वीडियोज आती है दोस्तों, और अच्छी अच्छी फ्रूटफुल वीडियोस मैं आपके लिए लेके आता हूँ। आज सुबह मैंने वीडियो अपलोड की थी राजस्थान वनरक्षक वनपाल बुक के लिए, ठीक है, कि कौन सी बुक्स बेस्ट रहेंगी और कौन सी बुक्स हमें लेके आनी है, तो वो भी आप जाके देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय राजस्थान।